Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज मैं आपको पढ़ाने जा रही हूँ क्लास 2 की हिंदी वर्कबुक चैप्टर 5 दोस्त की मदद। तो अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप सबसे पहले मेरे चैनल NCERT the mind को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर दीजिए ताकि एनसीईआरटी से रिलेटेड जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो चलिए बच्चों, पढ़ना शुरू करते हैं और इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की भी कोशिश कीजिए ताकि दूसरे बच्चे भी इससे लाभ पा सके। तो चलिए पढ़ना शुरू करते हैं। तो देखिए, दोस्त की मदद ये चैप्टर मैंने आपको पहले ही पढ़ा दिया है। तो आज हम लोग इसका वर्कबुक बनाएंगे। तो आप लोग अपना वर्कबुक निकाल के बैठ जाइए और मेरे साथ बनाना स्टार्ट कीजिए। तो देखिए, कौन कहाँ रहता है जोड़कर बताओ। तो देखिए, आप जोड़ के इसे मैचिंग करना है। तो मैचिंग आप कैसे करेंगे? कछुआ कहाँ रहता है? तो वो तालाब में रहता है। उसके बाद लोमड़ी, तो वो मांद में रहता है। तेंदुआ, तेंदुआ भी मांद में रहता है। फिर बंदर, बंदर पेड़ पर रहता है। उसके बाद है मधुमक्खी, तो मधुमक्खी छत्ता में रहता है। तो इस तरह से आपने ये मैचिंग कर लिया है। अब देखिए, अपने आप को बचाने के लिए हम सबके पास कुछ ना कुछ है। जैसे कछुए के पास है मजबूत खोल, तो बताओ इनके पास क्या है? तो खरगोश के पास क्या है? खरगोश के पास तेज कान है। अब देखिए, शेर के पास क्या है? मजबूत पंजा। हाथी के पास मजबूत सूंड और दांत है। फिर है हिरन के पास, तो हिरन के पास क्या है? तेज पैर, क्योंकि ये बहुत तेज़ दौड़ता है, तेज़ पैर से ये भाग सकता है। अब हमारे पास क्या है? ताकतवर शरीर है। सभी के पास कुछ ना कुछ ताकतवर चीज़ें होती है, मतलब तो वही यहाँ पे लिखना है। तो खरगोश के पास क्या होता है? तेज़ कान, वो तेज़ कान से सुन सकता है। और उसके बाद शेर के पास मजबूत पंजा होता है जिससे वो अपने शिकार को अच्छे से दबोचता है। हाथी के पास मजबूत सूंड होता है, दांत होते हैं। हिरन के पास तेज पैर होता है। उसके बाद हमारे पास ताकतवर शरीर होता है। अब है पाठ के आधार पर खाली स्थान भरो। तो देखिए, ये ऊपर आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसी को आपको नीचे खाली जगह में भी भरना है। तो देखिए, लोमड़ी और कछुए में क्या है? दोस्ती हो गई। तो लोमड़ी और कछुए में यहाँ पे आपको लिखना है दोस्ती हो गई। उसके बाद है लोमड़ी और कछुआ तालाब के किनारे गपशप कर रहे थे। यहाँ पे आप खाली जगह में गपशप लिखेंगे, ठीक है।
अब है लोमड़ी और कछुआ अपने अपने घर की ओर जान बचाकर भागे, तो ये खाली जगह में आप जान बचाकर लिखेंगे। फिर तेंदुए ने कछुए को मुंह में पकड़ा, यहाँ पे कछुए लिखेंगे आप। फिर लोमड़ी ने कछुए को बचाने की तरकीब सोची, यहाँ पे तरकीब आएगा। फिर है तेंदुए ने कछुए को पानी में फेंक दिया, तो यहाँ पे आप पानी लिखेंगे। अब है कारण बताओ कि लोमड़ी तेंदुए से कैसे बच गई, तो आप उत्तर लिखेंगे क्योंकि लोमड़ी जान बचाकर अपने मांद में दौड़कर चली गई, तो इसलिए वो बच गई। अब है तेंदुए ने कछुए को क्यों पकड़ लिया, तो उत्तर लिखेंगे क्योंकि तेंदुआ कछुए को खाना चाहता था। अब है तेंदुआ कछुए को तेंदुआ कछुए को क्यों खा नहीं सका, तो उत्तर लिखेंगे क्योंकि कछुआ अपने मजबूत खोल में घुस गया, तभी तेंदुआ उसे नहीं खा पाया। अब कछुआ कैसे बच गया, तो कछुआ अपने खोल में घुसकर बच गया। अब है सही कथन पर सही और गलत कथन पर गलत का चिन्ह लगाओ। तो लोमड़ी कछुए की दोस्त थी, तो ये सही है, तो यहाँ पे सही का लगाएंगे। तेंदुए ने भागकर लोमड़ी को पकड़ लिया, तो ये गलत है क्योंकि उसने लोमड़ी को नहीं पकड़ा था, तेंदुए ने कछुए को पकड़ा था। अब कछुए की पीठ पर सख्त खोल होता है, तो ये सही है। अब है लोमड़ी अपनी मांद में छिप गई, तो सही है। अब है तेंदुए ने कछुए को पानी में फेंक दिया, तो ये सही है। अब है तेंदुए ने कछुए को खा लिया, तो ये गलत है। कछुआ पानी में मर गया, तो ये गलत है। अब है आगे, ऐसे दो जानवरों के नाम लिखो जो केवल पानी में रहते हैं। तो दो जानवर कौन-कौन से हैं जो पानी में ही रहते हैं, तो देखिए फर्स्ट में तो शार्क है, दूसरा जेलीफिश, और भी जो भी जानवर होते हैं जो पानी में रहते हैं आप उसे भी लिख सकते हैं। अब है ऐसे दो जानवरों का नाम लिखो जो पानी और ज़मीन दोनों जगह रहते हैं। तो एक तो मगरमच्छ हो जाएगा, दूसरा कछुआ हो जाएगा, ये दोनों जगह रहते हैं। अब है ऐसे चार जानवरों का नाम लिखो जो जंगल में रहते हैं। तो पहला तो शेर हो जाएगा, दूसरा हाथी, तीसरा लोमड़ी और चौथा भेड़िया। ये सब जंगल में रहते हैं। अब ऐसे चार जानवरों के नाम लिखो जो तुम्हारे जाने बिना तुम्हारे घर में रहते हैं। तो देखिए बच्चों, ये सब जो जानवर ये होते हैं आपके जाने बिना ये आपके घर में ही रहते हैं, इन्हें बुलाने की भी ज़रूरत नहीं होती है।
तो ये देखिए, एक तो हो गया आपका तिलचट्टा जिसे आप कॉकरोच बोलते हैं, दूसरा मक्खी हो गया, फिर एक छिपकली और मच्छर। इसे बुलाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है, ये बिन बुलाए घर में रहते हैं। उसके बाद है देखिए पढ़ो और लिखो। तो इसे आपको पढ़ना है और नीचे बस इसी तरह से लिखना है। जैसे कि यहाँ पे मांद है तो यहाँ पे मांद मांद मांद, इस तरह से नीचे में भी आप इस तरह से ही लिखते जाएंगे। ऊपर पढ़ेंगे अच्छे से और नीचे लिखेंगे। उसके बाद है पाठ के आधार पर उत्तर लिखो। तो क्या है कि कछुए का दोस्त कौन था? तो कछुए की दोस्त लोमड़ी थी, ये लिखेंगे। उसके बाद लोमड़ी कहाँ रहती थी? तो लोमड़ी मांद में रहती थी। फिर है कछुए को किसने पकड़ लिया? तो कछुए को तेंदुए ने पकड़ लिया। लोमड़ी ने कछुए के खोल को तोड़ने का क्या तरीका बताया? तो लोमड़ी ने कछुए के खोल को तोड़ने का यह तरीका बताया कि कछुए को पानी में फेंक दो। अब है कि क्या कछुआ बच गया? तो हाँ, कछुआ बच गया, ये लिखेंगे। अब है नीचे दिए गए चित्र देखो और उन पशुओं के नाम लिखो, चित्रों में रंग भी भरो। तो ये देखिए आप नीचे में ये चित्र दिया हुआ है, आप देख पा रहे हैं। तो ये चित्र आपको आपके भी बुक में होगा। तो आप इसमें अच्छे से इसमें कलर भरिए और इसका नाम भी लिखिए। तो ये है आपका तेंदुआ। तो तेंदुआ को आप अच्छे से कलर कीजिए और नाम लिखिए। तो आप इसे अब कर लीजिएगा। उसके बाद है ये देखिए ये कछुआ है, तो इसमें आपको कछुआ में भी आपको कलर करना है और उसका नाम लिख देना है। तो बस ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो गया बच्चों। तो अब आप बताइए कि आपको समझ में आया या नहीं। अगर समझ में नहीं आया तो आप कमेंट में भी मुझसे पूछ सकते हैं। और अगर अच्छा लगा तो लाइक सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और बेल आइकन भी प्रेस कर दीजिए ताकि मेरे जितने भी वीडियोज़ हैं वो आपके पास समय से पहुंचती रहे। और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए ताकि दूसरे को भी लाभ हो सके। तो चलिए बच्चों, मिलते हैं अब अगले वीडियो में। तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.